Maharashtra के गृह मंत्री anil deshmukh ने अपना इस्तीफा मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को सौंप दिया है। जी हां, महाराष्ट्र के गृह मंत्री anil deshmukh ने इस्तीफा दे दिया है। ये इस वक्त की बड़ी खबर, और उन्होंने अपना इस्तीफा महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को सौंप दिया है। खबर है कि महाराष्ट्र का गृह मंत्रालय अब मुख्यमंत्री ठाकरे के पास ही रहेगा। anil deshmukh के इस्तीफे पर एनसीपी का कहना है कि उन्होंने खुद ही इस्तीफे की पेशकश की है। लेकिन आपको बता दें कि ये इस्तीफा इसलिए हुआ है कि मुंबई पुलिस के पूर्व कमिश्नर परमबीर सिंह की याचिका पर बॉम्बे हाईकोर्ट ने बड़ा फैसला सुनाते हुए कहा कि 100 करोड़ रुपए वसूली के आरोपों की जांच अब सीबीआई करेगी। हाईकोर्ट ने 15 दिनों के अंदर पहली रिपोर्ट मांगी है। याचिका पर सुनवाई करते हुए बॉम्बे हाईकोर्ट ने कहा कि anil deshmukh पर लगे आरोप बेहद गंभीर हैं। हाईकोर्ट ने कहा कि anil deshmukh राज्य के गृहमंत्री हैं, ऐसे में निष्पक्ष जांच के लिए पुलिस पर निर्भर नहीं रह सकते हैं। अगर सीबीआई की रिपोर्ट में गृह मंत्री anil deshmukh पर केस बनता है तो सीबीआई एफआईआर दर्ज करेगी। इस वक्त की बड़ी खबर Maharashtra से, और इस पर डिटेल जानकारी के साथ हमारे साथ Zee 24 तास के संपादक नीलेश खरे इस वक्त जुड़ रहे हैं। नीलेश जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। मेरा पहला सवाल आपसे यही होगा कि पहले तो बहुत मजबूती से ये बात कही गई कि इस्तीफा नहीं होगा anil deshmukh का, खुद शरद पवार सामने आए और उन्होंने भी इसका खंडन किया, लेकिन अब उनको इस्तीफा देना पड़ा। अंदर खाने क्या चल रहा है सर?
जी, मुख्य तौर पर जिस प्रकार से इस पूरे मामले को दबाने की कोशिश हुई थी और क्लीन चिट देने की कोशिश हुई थी, गृह मंत्री को लेकर जो बीच बचा हुआ था, आज हाई कोर्ट का फैसला आ जाने के बाद, हाई कोर्ट द्वारा इस पूरे मामले को सीबीआई को सौंप दिए जाने के बाद साफ हो गया कि अब एनसीपी पूरी तरह से गिर गई है, उद्धव ठाकरे सरकार पूरी तरह से गिर गई है। और जब सभी तरह से ये एनसीपी और उद्धव ठाकरे गिरते नजर आए तो सर आखिरकार ये फैसला करना पड़ा कि गृह मंत्री अपने पद से दूर हो। गृह मंत्री anil deshmukh द्वारा, जो कि अब पूर्व गृह मंत्री हो चुके हैं, उन्होंने शरद पवार से मुलाकात की और शरद पवार के आदेश के बाद anil deshmukh ने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री से मुलाकात की और अपना इस्तीफा जो है वो सौंप दिया। पर सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ये होगी जो कि देखने लायक होगी आने वाले दिनों में, सरकार पर बड़े पैमाने पर दबाव बढ़ा है। सीबीआई जब इस पूरे मामले की जांच करेगी तो कई सारी परतें खुलेंगी और जैसी परतें खुलेंगी तो हर एक परत के साथ बड़े नाम भी सामने आते नजर आएंगे। उसमें राजनेता भी होंगे, आईएएस आईपीएस अधिकारी भी होंगे। तो साफ है कि ये सरकार और भी बड़े घेरे में फंसती नजर आएगी। और अगर ये दबाव ये सरकार सहन नहीं कर पाई तो जो कि एक तीन पहियों की सरकार के तौर पर इस सरकार को देखा जा रहा है, ये सरकार चरमरा सकती है, बिखर सकती है, गिर सकती है। और आने वाले 20 से 25 दिनों में, 30 दिनों में ये साफ हो जाएगा कि क्या ये सरकार इस दबाव को सहन कर पाएगी, ये बदनामी जो है इस बदनामी के परे जाकर ये सरकार अपना चेहरा बचा पाएगी। और यही अब देखने लायक होगा क्योंकि इस्तीफा तो हो चुका है।
ये आपने बहुत महत्वपूर्ण बात कही कि ये जांच की आंच बढ़ेगी और अब आगे देखना बेहद महत्वपूर्ण होगा कि ये सरकार किस तरह से टिकती है, क्योंकि आपने कहा कि चौतरफा सरकार इस पूरे मामले में घिर गई है। बहुत शुक्रिया नीलेश जी आपका इस खबर पर डिटेल जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए।